कालू कौवा छोटा सा था जब उसके पिता को कुछ उल्लुओं ने मार दिया था। तब से लेकर अब तक कालू कौवे का पालन पोषण उसकी माँ ने अकेले ही किया था। कालू कौवे की माँ उससे बहुत प्यार करती थी, मगर कालू कौवा एक नंबर का हरामी था। वह अपनी माँ को हमेशा तंग करता, ना कहना मानता और ना ही कोई काम करता था। कालू बेटा उठ जाओ, कल से सोए हुए हो, जाओ और मुझे मंडी से आलू ला दो।
माँ, कभी तो जी भर के सो लेने दिया करो, हमेशा मेरे पीछे ही पड़ी रहती हो।
ऐसे बुड़बुड़ाता हुआ कालू कौवा उठता है और अपनी माँ से पैसे लेकर आलू लेने चला जाता है। आलू तो क्या लेने थे, वो सीधा कबूतर की दुकान पर जाता है।
कबूतर जी, एक दर्जन समोसे लगा दो। एक दर्जन? कालू, इतने पैसे हैं भी तुम्हारे पास? जो कहा है वो करो, मैं पैसे लेकर आया हूँ।
फिर कालू कौवा वहाँ से पेट भर के समोसे खाता है और फिर मिठाई। कुछ ज्यादा खा लेने से कालू कौवे को नींद आने लगती है। वह नदी के पास जाता है और एक पेड़ के नीचे लेट जाता है।
बहुत नींद आ रही है, थोड़ा सो लेता हूँ।
कौवा सो जाता है और उसकी माँ शाम तक अपने घर के बाहर बैठी अपने बेटे की राह देखती रहती है। चिड़िया, मेरे बेटे कालू को कहीं देखा है? माँ जी, वह नदी के पास सोया हुआ है। वो फिर सो गया। बेटी, मेरा एक काम करो, वापस जाते हुए उसे जगा देना, उसे कहना कि उसकी माँ उसे बुला रही है। चिड़िया जब घर जाती है तो वापसी पर कालू कौवे को जगा देती है। कालू, कालू उठो उठो, तुम्हारी माँ तुम्हें बुला रही है, जल्दी जाओ घर।
मेरी माँ तो पागल है, जाओ चिड़िया तुम यहाँ से, सारी नींद खराब कर दी मेरी।
चिड़िया चली जाती है और कालू कौवा फिर से सो जाता है। शाम के बाद कालू कौवा घर चला जाता है। कालू बेटा, आलू कहाँ है? कालू कौवा तो भूल ही गया था कि वो तो घर से आलू लेने गया था, इसलिए वो अपनी माँ से हर रोज की तरह एक नया झूठ बोलता है।
माँ, माँ जब मैं घर से निकला तो मुझे रास्ते में एक बहुत ही गरीब पक्षी मिल गया, मैंने वो पैसे उसे दे दिए। अच्छा किया ना माँ मैंने।
अब मैं क्या सब्जी बनाऊंगी, घर में कुछ भी नहीं है।
रहने दो माँ, मुझे भूख नहीं है।
कौवे की माँ अब बूढ़ी हो गई थी, वो तो कोई कामकाज कर नहीं सकती थी और उसका जवान बेटा बहुत आलसी था।
एक दिन माही चील कालू की माँ के पास आती है।
बहन, मेरे बेटे की शादी है, आप जरूर आना, मुझे बहुत खुशी होगी।
चील बहन, सच बताऊं तो मेरे पास ना ढंग के कपड़े हैं और ना जूता। शादी पर आऊंगी, कुछ पैसे तो लगेंगे ही। मेरा बेटा तो कुछ भी नहीं कमाता, इसलिए मैं आपकी खुशियों में शामिल नहीं हो सकती। सब पक्षी चील के बेटे की शादी में शामिल होने जा रहे थे। माँ जी, आप यहाँ बैठी हुई हैं, आपको चील ने अपने बेटे की शादी में नहीं बुलाया क्या? चिड़िया बेटी, मैं कैसे जाती, मेरे पास क्या है, ना पैसे और ना ही कुछ और। एक ही बेटा है, वो कोई काम करता ही नहीं। कौवे को इस बात पर जरा भी शर्मिंदगी ना होती कि वो अपनी बूढ़ी माँ की कोई भी खुशी पूरी नहीं करता।
माँ माँ, चील मौसी के बेटे की शादी पर अच्छा भोजन मिलेगा, चलो माँ चलें।
नहीं बेटा, मैं नहीं जाऊंगी शादी में, भोजन खाने की तो चिंता है, ये नहीं पता कि जाते हुए कुछ लेकर भी जाते हैं। ऐसे ही एक दिन कालू कौवा उड़ता हुआ जा रहा था। रास्ते में एक पेड़ पर तोता बैठा रो रहा था।
माँ, तू मुझे छोड़कर चली गई। माँ, अब तेरे बेटे के पास सब कुछ है, घर है, पैसे हैं, सब है, मगर माँ अब तू नहीं है। अगर तू होती तो ये सब देखकर बहुत खुश होती।
कौवा ये सुनकर तोते के पास आता है।
यार तोते, तू माँ के लिए रो रहा है क्या? हाँ कौवे, मेरी माँ नहीं है। तोते, मेरी माँ है, मगर मुझे माँ की जरूरत नहीं है। तुम ऐसा करो, मुझसे मेरी माँ ले लो। माँ ले लूं? कोई अपनी माँ भी किसी को देता है क्या? मैं कौन सा मुफ्त में दूंगा तुझे, मुझे कुछ पैसे दो और मेरी माँ तुम ले लो। तुम्हें माँ मिल जाएगी और मुझे पैसे, दोनों का काम बन जाएगा।
तोता मान जाता है और वो कुछ पैसे कालू कौवे को दे देता है और कौवा वहाँ से चला जाता है।
माँ माँ चल, मैं तुझे मेला दिखा कर लाता हूँ, दूसरे जंगल में मेला लगा हुआ है।
अच्छा, मगर बेटा मेरे पास तो पैसे नहीं है।
पैसे हैं मेरे पास, माँ तू चल मेरे साथ।
फिर कालू कौवा अपनी माँ को तोते के घर ले जाता है।
लो तोते, मेरी माँ तुम रख लो, अब मैं चलता हूँ।
कहाँ चले बेटे? मगर कालू अपनी माँ की बात सुने बिना ही चला जाता है।
माँ जी शांत हो जाएं, क्या आपको आपके बेटे ने बताया नहीं है कि वो आपको मुझे बेच गया है?
ये सुनकर माँ हैरान हो जाती है।
हाँ माँ, मैं अपनी माँ को याद करके रो रहा था कि कालू मेरे पास आया और कहा कि मैं उसकी माँ ले लूं।
कालू बेटा, मुझे तुमसे ये उम्मीद तो ना थी कि तुम अपनी माँ को ही बेच दोगे। फिर उस दिन के बाद तोता कालू कौवे की माँ को अपनी माँ समझने लगा। तोता कौवी माँ को रंग बिरंगे फल खाने को देता।
माँ ये ले, ये अंगूर खाइए। माँ, आप ये फल खाकर सो जाएं और रात को अगर किसी चीज की जरूरत हो तो मुझे आवाज दे देना।
जीते रहो बेटा, बस एक बार कल मेरे कालू को मुझसे मिलवा देना। मेरा दिल बहुत उदास है अपने बेटे के बिना। एक माँ तो माँ होती है, बच्चे जैसे भी हों, मगर माँ अपने बच्चों से नफरत कैसे कर सकती है। इसलिए कालू ने जो भी किया, मगर उसकी माँ अभी तक अपने बेटे को याद कर कर के रोती थी। दूसरे दिन तोता पूरे जंगल में कालू कौवे की खोज करता है, मगर उसे कहीं भी कालू कौवा दिखाई नहीं देता। घर वापस जाते हुए तोता अपनी कौवी माँ के लिए सोने का हार लेता है।
माँ देखें, मैं आपके लिए क्या लाया हूँ।
बेटा, मेरा कालू नहीं मिला क्या?
माँ, मैंने उसे हर जगह देखा, मगर वो मुझे पूरे जंगल में कहीं भी नहीं मिला।
ठीक हो मेरा बेटा, मेरा दिल घबरा रहा है। वो माँ ना सोना चाहती थी, ना चांदी, ना फल, ना दाना। उसे तो केवल अपने बेटे कालू की ही चिंता थी, जो इतना बुरा था कि अपनी माँ को ही बेच गया था। फिर एक दिन तोता कालू कौवे को ढूंढ ही लेता है।
कालू, मेरे साथ चलो, माँ तुम्हें बुला रही है। वो ना सोना चाहती है ना चांदी। मैं हर रोज तरह तरह के फल ला कर देता हूँ माँ को, मगर माँ खुश नहीं होती। वो हर समय तुझे ही पुकारती रहती है, ना रात सोती है ना दिन।
मैंने माँ के साथ इतना बुरा व्यवहार किया, मैंने माँ बेच दी और माँ फिर भी मुझे ही याद करती है।
ये कहते हुए कालू कौवा रोने लग जाता है।
मेरे साथ चलो कालू।
फिर तोता कालू को साथ लेकर अपने घर जाता है। अपने बेटे को देखकर कालू कौवे की माँ अपने बेटे से लिपट जाती है।
कालू कौवे, ये होती है माँ जो अपने बच्चों के हर गुनाह को भूल जाती है, हर गलती माफ कर देती है।
कालू मेरे बेटे, मैं तुमसे कुछ नहीं मांगती, मुझे कुछ ना देना, मगर फिर कभी मुझे छोड़कर ना जाना।
मुझे माफ कर दो माँ, मुझे एहसास हो गया है।
फिर कालू अपनी माँ को अपने घर ले जाता है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी को लाइक, अपने दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपका धन्य। जग्गू कौवा अपने माता पिता का अकलौता बेटा था। उसके माँ बाप के बेजा लाड प्यार से वो बहुत बिगड़ चुका था। वो अपने मम्मा पापा को बहुत तंग करता था। कालू, तुम ये दाना खा लो, मैंने ये खिचड़ी अपने जग्गू के लिए बनाई है।
जो भी चीज हो तुम अपने बेटे के लिए रख लेती हो और मुझे हर रोज ये सूखा दाना ही खाने को देती हो।
कालू, एक ही तो बेटा है मेरा, अब उसके लाड मैं नहीं उठाऊंगी तो और कौन उठाएगा?
जग्गू कौवा भी बाहर से खेल कर आ जाता है।
मम्मा मम्मा बहुत भूख लगी है, जल्दी बताओ क्या बनाया है आज?
लो मेरा बेटा, ये खिचड़ी खा लो, आज मैंने अपने बेटे के लिए खिचड़ी बनाई है।
खिचड़ी? खिचड़ी तो अभी मैंने कल ही खाई थी, फिर वही खिचड़ी, मैं नहीं खाऊंगा खिचड़ी।
ऐसा कहते हुए उनका बेटा जग्गू कौवा खिचड़ी की प्लेट उठाकर दूसरी तरफ फेंक देता है, जो सीधी जाकर उसके पापा कालू कौवे के मुंह पर लगती है।
जल गया, हाय मैं जल गया।
जग्गू बेटा, इतना भी गुस्सा ठीक नहीं है, तुमने अपने पिता का चेहरा जला दिया है गरम गरम खिचड़ी गिराकर। मैं ऐसा ही करूंगा, अगर तुम मेरी पसंद की चीज नहीं बनाओगी तो मैं ऐसा ही करूंगा।
जब हम मर गए तो फिर पता चलेगा तुम्हें।
मर जाओ मर जाओ, मैं क्या करूं, आप दोनों ही मर जाओ।
चुप चुप कर जाओ बेशरम, बहुत बिगड़ गया है तू।
गुस्से में जग्गू कौवा घर से बाहर चला जाता है।
आपने ऐसे ही डांट दिया मेरे जग्गू को, जवान खून है, समझ जाएगा जैसे जैसे बड़ा होगा।
मुझे नहीं लगता ये समझेगा, ये तो दिन ब दिन और भी बिगड़ता जा रहा है।
गुस्से होकर जग्गू कौवा जंगल की दूसरी ओर अपनी दादों के घर चला जाता है।
जग्गू बेटा, क्या हुआ? क्या आज फिर माँ से लड़कर आए हो? माँ से नहीं, मैं तेरे बेटे से लड़कर आया हूँ, उसने डांटा है मुझे आज। बेटा जग्गू, वो बाप है तुम्हारा, इज्जत से बात किया करो। मैं यहाँ तुम्हारी काएं काएं नहीं सुनने आया, अगर घर में कुछ खाने को है तो मुझे दो। लो ये खिचड़ी खा लो, मैंने तो आज अपने लिए खिचड़ी बनाई थी। इस खिचड़ी की वजह से ही तो मम्मा पापा आज मुझसे पिटने लगे थे, और यहाँ तुमने भी खिचड़ी ही बनाई है। तो फिर ये दाना खा लो बेटा, क्यों इतने जिद्दी बन रहे हो? कालू, जग्गू अभी तक नहीं आया, जाओ देखो उसे।
जाना कहाँ है, वो अपनी दादों के पास ही गया होगा।
फिर कालू कौवा घर से निकलता है। वो सीधा कबूतर की दुकान पर जाता है और वहां से मिठाई लेता है और अपनी माँ के घर जाता है। कालू कौवा अपनी माँ के दरवाजे पर दस्तक देता है।
माँ, क्या जग्गू यहाँ आया है?
हाँ बेटा, वो इधर ही है, मगर बहुत गुस्से में है मेरा शेर जग्गू। क्यों डांटते हो तुम उसे?
माँ, मैंने तो उसे कुछ भी नहीं कहा।
फिर कालू कौवा घर के अंदर चला जाता है और जग्गू को मिठाई दिखाता है।
देखो तो मैं क्या लाया हूँ अपने जग्गू के लिए।
मिठाई मिठाई लाए लाए, मुझे जल्दी से ये मिठाई दे दे। गंदी दादों ने भी खिचड़ी ही बनाई है, मैं नहीं खाऊंगा खिचड़ी।
जग्गू मिठाई खाकर खुश हो जाता है।
कुछ दिनों बाद जग्गू नदी पर गया। वहाँ कबूतर का बेटा किकी और चिड़िया का बेटा बॉल से खेल रहे थे। जग्गू उनका बॉल उठाकर नदी में फेंक देता है।
<laughs> लो खेल लो, अगर मुझे नहीं खिलाओगे तो तुम भी नहीं खेल सकोगे।
तुम बहुत बुरे हो, हमेशा हमें तंग करते हो, बहुत बुरे हो तुम।
तुमने हमारा बॉल नदी में फेंक दिया है। हाँ फेंका है, जो करना है वो कर लो, कोई मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं अभी जाकर तुम्हारी मम्मा को बताता हूँ।
कुकू भागा भागा जग्गू के घर जाता है।
आंटी आंटी, तुम्हारे बेटे जग्गू ने हमारी बॉल नदी में फेंक दी है।
<laughs> गुस्सा आ गया होगा मेरे जग्गू को, वो गुस्से का बहुत बुरा है, तुम उसे छेड़ा ना करो।
आंटी, हमने कब उसे छेड़ा, हमने तो कोई बात भी नहीं की थी उससे।
अब घर जाओ, तुम्हारी माँ तुम्हें नई बॉल ले देगी। ऐसे गोरी कौवी अपने बेटे की गलती पर भी उसे डांटने की बजाय हौसला देती थी, इसलिए वो दिन ब दिन और भी बिगड़ता चला गया। आज तो जग्गू ने हद ही कर दी। उसने गरम गरम चाय की देगची को धक्का देकर अपनी माँ के ऊपर फेंक दी थी।
अगर तुम मुझे पैसे नहीं दोगी तो मैं ऐसा ही करूँगा।
हाय हाय, मैं जल गई, कोई मुझे बचाए, कोई मुझे बचाए। कालू कौवा घर के बाहर बैठा हुआ था। शोर सुनकर वो घर में आता है।
जग्गू, ये तुमने क्या किया? अपनी माँ पर गरम-गरम चाय गिरा दी तुमने। माँ मुझे पैसे नहीं दे रही थी, मुझे गुस्सा आ गया।
कालू, जल्दी से कुछ करो, मेरी जान निकल रही है। कालू कौवा भागा भागा बुलबुल डॉक्टर की तरफ जाता है।
जग्गू, जग्गू, मेरे पंख नहीं हिल रहे। माँ मुझे डराने के लिए नाटक कर रही है। क्या हुआ है? थोड़ी सी गरम-गरम चाय ही तो गिरी है आपके ऊपर।
गोरी कौवी एक लंबा सांस लेती है और मर जाती है, मगर जग्गू कौवा ध्यान ही नहीं देता। वो यही समझता है कि उसकी माँ नाटक कर रही है। कालू कौवा भी तेजी से उड़ता हुआ बुलबुल को बुलाने जा रहा था कि रास्ते में वो एक बेरी के पेड़ से टकरा जाता है। कांटे कालू कौवे के शरीर में घुस जाते हैं। वो बहुत जोर लगाने के बावजूद वहां से निकल नहीं पाता। शाम हो जाती है। जब कालू कौवा घर नहीं आता तो जग्गू कौवा थोड़ा परेशान हो जाता है।
माँ, माँ उठो, अब बहुत हो गया नाटक। अच्छा सॉरी, फिर ऐसा नहीं करूँगा।
मगर उसकी माँ तो मर चुकी थी, वो कहाँ उठने वाली थी। जग्गू कौवा भागा भागा पड़ोसन चिड़िया के घर जाता है।
आंटी, आंटी चिड़िया जल्दी चले, मम्मा बोल नहीं रही।
चिड़िया जल्दी से जग्गू के साथ जाती है। जग्गू, तुम्हारी माँ तो मर गई है, इसे क्या हुआ है? ये सुनकर जग्गू जोरों से रोने लग जाता है।
माँ माँ, मेरी माँ, तुम सच में मर गई। मैं समझा तुम नाटक कर रही हो। आंटी आंटी, मुझे गुस्सा आ गया था और मैंने गरम गरम चाय माँ के ऊपर गिरा दी थी।
इतने में तोता भागता हुआ वहाँ आता है।
चिड़िया चिड़िया, कालू कौवा बेरी के पेड़ में फंसा हुआ था। जब मैंने उसे बाहर निकाला तो वो मर चुका था।
एक ही दिन में जग्गू कौवे की वजह से उसके मम्मा पापा मर चुके थे।
पापा पापा तो बुलबुल आंटी को लेने गए थे, फिर क्या हुआ पापा के साथ?
तुम्हारे जैसी संतान से तो अच्छा है ऊपर वाला किसी को ऐसी संतान ही ना दे। अपने ही हाथों से अपनी माँ और बाप दोनों को मार दिया तुमने। तुम कभी खुश नहीं रहोगे। इतने भी छोटे नहीं हो तुम, बुरे कौवे हो तुम। तोता और चिड़िया वहाँ से चले जाते हैं। उस रात जग्गू सो नहीं पाता। वो सारी रात जाग कर गुजारता है। वो रोए जा रहा था, मगर आज उसके लाड उठाने वाला कोई ना था और ना ही उसे कोई चुप करवाने वाला था।
काश काश मम्मा पापा आप फिर से आ जाओ, मैं आपको कभी तंग नहीं करूँगा। मैं बहुत बुरा हूँ, ना जाने मुझे इतना गुस्सा क्यों आ जाता था। आप तो मेरे लिए इतना कुछ करते थे, मम्मा पापा मुझे माफ कर दो।
दो दिन तक जग्गू कौवा घर में ही रहता है और फिर तीसरे दिन अपने घर से निकलता है, क्योंकि अब उसके घर में खाने को कुछ नहीं था। वो अपने घर के बाहर बैठ जाता है। कुकू अपनी मम्मा के साथ बातें करता हुआ दाना लेने जा रहा था। कबूतर का बेटा कीकी भी अपनी माँ के साथ नदी से पानी पी कर आ रहा था, मगर कोई भी उसके पास नहीं रुकता, क्योंकि वो इतना बुरा था कि सब उससे नफरत करते थे। कोई उससे दोस्ती नहीं करना चाहता था। फिर वो अकेला ही दाना लेने जाता है। शाम हो जाती है और उसे एक भी सूखा दाना तक नहीं मिलता। फिर वो शाम को रोता हुआ अपनी दादो के घर जाता है।
दादो, दादो, मैंने बहुत बुरा किया। मैं इतना बुरा क्यों था? मेरे पास तो सब कुछ था, माँ बाप, भोजन, घर, मगर मगर मैं फिर भी इतना बुरा था। दादो, मुझे माफ कर दो।
अब मैं क्या माफ करूं जग्गू बेटा तुम्हें? अब पछताए क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। अब तुम जाने दो, रोकर समंदर भी बहा दो, तेरे माँ बाप अब लौट कर नहीं आएंगे। लो ये दाना खा लो, मुझे तुम्हारी चिंता हो रही है, तुम भूखे होगे। फिर जग्गू कौवा दाना खा लेता है।
वो अकेला ही जंगल में इधर उधर जाता, शायद वो कभी भी खुद को माफ नहीं कर पाएगा। प्यारे दोस्तों, अपने मम्मा पापा से प्यार करें, क्योंकि वो आपको पालने के लिए बहुत दुख उठाते हैं। आपका धन्यवाद।